लोहिया पथ चक्र टू के बोरिंग कैनाल रोड वाले हिस्से को छठ पूजा से पहले चालू कर दिया जाएगा। इसके लिए जोर शोर से निर्माण कार्य चल रहा है। शुक्रवार को बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड के प्रबंध निदेशक सुनील कुमार सहित अन्य अधिकारियों ने स्थल निरीक्षण कर निर्माण एजेंसी को जल्द कार्य पूरा करने का निर्देश दिया। गौरतलब है कि लोहिया पथ चक्र टू का शेष मार्ग पहले से चालू है। फिलहाल विश्वेश्वरैया भवन और बिहार म्यूजियम के समीप का यू टर्न अंडरपास के साथ दरोगा राय पथ और हड़ताली मोड़ पर बने पुल से आवागमन चालू है। बोरिंग कैनाल रोड में बन रहा पुल और अंडरपास का निर्माण तेजी से हो रहा है। बसावन पार्क के पास पुल और अंडरपास बनकर तैयार है। वहीं पुल के दोनों तरफ अप्रोच का कार्य चल रहा है। इसके अलावा सहदेव महतो लेन के पास गोलंबर का निर्माण किया जा रहा है। आपको बता दें कि हाईकोर्ट से आने वाले वाहन बिहार म्यूजियम के पास से अंडरपास यू टर्न लेकर हाईकोर्ट की ओर जा रहे हैं। सगुना मोड़ की गाड़ियां विश्वेश्वरैया भवन के बगल से अंडरपास यू टर्न लेकर पुनः सगुना मोड़ की तरफ और दारोगा राय पथ में बने अंडरपास से होते हुए वीरचंद पटेल पथ जा रही है। वीरचंद पटेल पथ से आने वाली गाड़ियां दारोगा राय पथ में बने पुल का इस्तेमाल करते हुए नेहरू पथ के नवनिर्मित पुल के नीचे से यू टर्न लेकर हाईकोर्ट की तरफ जा रही है। वहीं बोरिंग कैनाल रोड से आवागमन शुरू होने के बाद बसावन पार्क के पास वाहन पुल पर चढ़ जाएंगे। पुल से होते हुए सीधे दारोगा राय पथ होकर वीरचंद पटेल पथ जाएंगे या फिर यू टर्न लेकर नेहरू पथ से सगुना मोड़ की तरफ जा सकेंगे। इसके साथ ही दारोगा राय पथ या बिहार म्यूजियम के बगल में बने यू टर्न अंडरपास से आने वाले वाहन बसावन पार्क के पास बने अंडरपास से होते हुए बोरिंग कैनाल रोड जा सकेंगे। इससे आवाजाही आसान नहीं होगी। एक बार फिर से बता दें कि लोहिया पथ चक्र टू के बोरिंग कैनाल रोड वाले हिस्से को छठ पूजा से पहले चालू कर दिया जाएगा। इसके लिए जोर शोर से निर्माण कार्य चल रहा है। शुक्रवार को बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड के प्रबंध निदेशक सुनील कुमार सहित अन्य अधिकारियों ने स्थल निरीक्षण कर निर्माण एजेंसी को जल्द कार्य पूरा करने का निर्देश दिया। गौरतलब है कि लोहिया पथ चक्र टू का शेष मार्ग पहले से चालू है। फिलहाल विश्वेश्वरैया भवन और बिहार म्यूजियम के समीप का यू टर्न अंडरपास के साथ दारोगा राय पथ और हड़ताली मोड़ पर बने पुल से आवागमन चालू है। बोरिंग कैनाल रोड में बन रहा पुल और अंडरपास का निर्माण तेजी से हो रहा है। बसावन पार्क के पास पुल और अंडरपास बनकर तैयार है। पुल के दोनों तरफ अप्रोच का कार्य चल रहा है। इसके अलावा सहदेव महतो लेन के पास गोलंबर का निर्माण किया जा रहा है।